Hello friends, welcome to my channel civil engineering chapter wise. आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ fluid mechanics लेक्चर नाइन्थ, जो कि हमारा सेकंड पार्ट flow measurement का। आइए स्टार्ट करते हैं। अब तक हम कवर कर चुके हैं introduction of this chapter, venturimeter, pitot tube and current meter. इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे notches and weir, and last part में हम डिस्कस करेंगे ओरिफिस एंड माउथपीस। आइए स्टार्ट करते हैं आज की video. Notches and weir. Notches क्या होते हैं और वियर क्या होते हैं? नोचेस, जैसे कि आप इस फिगर में देखिए, ये एक वाटर टैंक है और इसमें एक तरफ एक साइड में एक ओपनिंग दी गई है जहाँ से पानी फ्लो कर रहा है, और ये ओपनिंग अलग-अलग शेप की होती है। जैसे इसमें रेक्टेंगुलर शेप है तो किसी में ट्रायंगुलर शेप की होगी, किसी में ट्रेपेजोइडल शेप की होगी। तो इन सब सभी जो ओपनिंग्स हैं इन सभी को बोलते हैं हम notches. Okay, a notches is a opening in the side of tank or vessel in such a way that the liquid surface below the top edge of the opening. Okay, इसमें क्या बताया है, जो लिक्विड सरफेस है वो हमारे टॉप एज जो ओपनिंग है उससे ऊपर हो, ये होता है हमारा notches. Okay, in other words it is a device use to measure the rate of flow of a liquid through a tank और ए स्मॉल चैनल। ओके, किसी भी टैंक में, किसी भी ओपन चैनल में या किसी भी स्मॉल चैनल में जो Flow measurement है वो हम नोच के थ्रू मेजर कर सकते हैं। Okay, notch is a very thin structure usually made up of metallic plate. Okay, notch है उसका मेटलिक प्लेट का बना होता है। ये देखिए, ये एक वाटर टैंक है और इसमें एक ओपनिंग दी गई है। अब ये ओपनिंग अलग-अलग टाइप की होती है, जैसे ये ट्रेपेजोइडल शेप, इसको बोलते हैं सिपोल्टी वियर, सिपोल्टी वियर। ओके, ये रेक्टेंगुलर शेप है जिसको हम सप्रेस्ड रेक्टेंगुलर नोच बोलते हैं। ये हमारा ट्रायंगुलर नोच है, उसको हम वी नोच भी बोलते हैं, और ये कॉन्ट्रैक्टेड रेक्टेंगुलर नोच है। ओके, अलग-अलग शेप होती है तो अलग-अलग इसके नाम इसमें लिखे गए हैं। ये देखिए, लैब में हमारी जो लैब अपरेटस है नोच के लिए वो ऐसा है। ये एक रेक्टेंगुलर नोच है, ये वाटर टैंक है, इसमें पानी को फिल किया जाता है और इस नोच को जब ओपन करते हैं इसमें अलग-अलग शेप की हम नोच को इंसर्ट कर सकते हैं, रेक्टेंगुलर, ट्रेपेजोइडल या फिर ट्रायंगुलर। इसको इंसर्ट करके इस पानी, इसको वाटर टैंक को पानी से भरने के बाद हम इसमें ओपन करते हैं और वहाँ से इसकी ओपनिंग जो वाटर को डिस्चार्ज करती है वहाँ से हम इसकी वेलोसिटी को चेक करते हैं।
Weir. अब वियर क्या होता है? A weir is an obstruction constructed across the channel. Notch हमारा छोटा सा था एक स्ट्रक्चर, अब वियर इसका बड़ा रूप है, इसका लार्ज साइज रूप है, जिसको हम किसी भी नदी के रास्ते में बनाते हैं ताकि पानी वहाँ पे रुके और वहाँ पे उसका हेड है, जिसकी एनर्जी लेवल है वो बढ़ जाए। ये देखिए नदी के बीच में कंस्ट्रक्शन दीवार का, ये दीवार आरसीसी कंक्रीट की हो सकती है या फिर ब्रिक मैसनरी या फिर स्टोन मैसनरी की ये हो सकती है। ये देखिए कंक्रीट स्टोन मैसनरी की हम एक दीवार बनाते हैं across a stream. A weir is a notch on a large scale. Weir ही नोच का एक एडवांस और लार्ज फेज है। ये देखिए यहाँ पे एक वी नोच बनाई गई है। A weir is also known as a low head dam. ये वियर है, इसको हम लो हेड डैम भी बोलते हैं। Okay, terms related to notches and weir, इसमें कुछ टर्म्स हैं, आइए देखते हैं। नेपे और वेन, नेपे और वेन ये क्या होती है? ये देखिए ये एक ऑब्स्ट्रक्शन है पानी के रास्ते में और पानी जब फ्लो करता है तो इसके ऊपर से ये ऐसे नीचे गिरेगा। तो नेपे क्या होता है? नेपे होता है ये जो सरफेस है, ये जो धारा नीचे बह रही है, इसको बोलते हैं नेपे। ये अपर लेयर हमारी अपर नेपे और नीचे की लेयर हमारी होती है लोअर नेपे। ओके, अब ये जो हमारी बीच में ऑब्स्ट्रक्शन है, जो वियर है, क्रस्ट और सिल, इसका टॉप लेवल जो होता है टॉप, उसको बोलते हैं क्रस्ट और sill. The bottom edge of notch और top edge of weir over which flow of water occurs is known as crest और वियर। अब इसमें क्या बताया है, अगर नोच की बात करें तो उसमें बॉटम एज, ओके, जिस पे से पानी फ्लो करता है, और अगर वियर की बात करें तो ये टॉप लेवल ऑफ वॉल जिस पे से पानी फ्लो करता है, तो उसको बोलते हैं क्रस्ट और सिल। अब नोच और वियर में डिफरेंस क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। Water flow through a notch, notch के केस में वाटर नोच के अंदर से फ्लो करता है, बट वियर में वाटर उसके ऊपर से फ्लो करता है। नोच में अंदर से, वियर में ऊपर से। Okay, notch is a small structure, notch है वो स्मॉल है और वियर एक बड़ा स्ट्रक्चर है। It is Generally made up of metallic plate. ये मेटल प्लेट का बना होता है और ये कंक्रीट और मैसनरी का बना होता है। The edge of notch is thin and sharp. इसके जो एज है वो थिन होते हैं और शार्प होते हैं, बट क्रस्ट के जो एज हैं वो वाइड होते हैं। It measure small discharge from a reservoir. ये जो मेजर करती है small discharge from a reservoir. It measures a large discharge from a river और ओपनिंग ओपन चैनल। ये जो वियर है वो मेजर करता है लार्ज डिस्चार्ज फ्रॉम रिवर और a open channel. Okay, discharge over a rectangular notch और वियर। अब जो रेक्टेंगुलर नोच है या वियर है वहाँ पे डिस्चार्ज कितना होता है उसको हम कैसे कैलकुलेट करते हैं इस फॉर्मूले के थ्रू। ओके, इसमें एल है हमारा लेंथ ऑफ द नोच और वियर। ये देखिए, जैसे ये है इसकी लेंथ कितना लंबी है इसकी ओपनिंग। एच है height of water over the crust. अब ये है हमारा क्रस्ट लेवल, इसके ऊपर कितना पानी है ये होता है इसका हाइट एच। ठीक है, सी डी, सी डी है हमारा coefficient of discharge, coefficient of discharge, और इसको हम इस रिलेशन जब हम इसका डेरिवेशन करते हैं तो फाइनल रिजल्ट हमारा ये आता है Q equal to discharge is equal to two by three coefficient of discharge L under root two G और एच की power three by two. Okay, ये रिलेशन आता है discharge over a rectangular notch और वियर का। अब इसमें एक नोट भी है, if there is an error of one percent in the measurement of H produces an error of 1.5% in the measurement of discharge in the rectangular notch और weir. Okay, अगर बात करें रेक्टेंगुलर नोच और वियर में, अगर उसमें जो हाइट हम मेजर करते हैं पानी का उसमें एक परसेंट मिस्टेक होती है, एक परसेंट गलती होती है, एरर होती है, तो उसकी वजह से हमारा जो फाइनल रिजल्ट आता है, डिस्चार्ज आता है, उसमें 1.5% की एरर आएगी। ओके, इसमें यह बताया गया है। नेक्स्ट आता है discharge over a triangular notch और वियर। ये देखिए, ये हमारी ट्रायंगुलर नोच है, इसको हम वी नोच भी बोलते हैं। एंगल है इसमें theta, angle of notch, H है height of water over the crust और C D as you know coefficient of discharge. अब इसमें जो फॉर्मूला हमारा अप्लाई होता है वो ये है, Q is equal to eight by fifteen C D tan theta by two under root two G H की पावर फाइव बाई टू। ओके, अब जब हम थीटा की वैल्यू 90 डिग्री लेते हैं तो टेन फोर्टी फाइव डिग्री, जो कि टेन नाइन्टी बाई टू हो जाएगा, टेन फोर्टी फाइव डिग्री हमारा होता है वन। अब जब वन की वैल्यू हम इस फॉर्मूला में पुट करते हैं tan theta by two is equal to one, तो हमारा जो फाइनल रिजल्ट आता है वो ये आ जाएगा Q is equal to eight by fifteen C D under root two G और एच की पावर फाइव बाई टू। अब इसमें भी एक नोट है, if there is an error of one percent in the measurement of head produces an error of, uh, sorry, error of 2.5% in the discharge in a rectangular notch और weir. Rectangular notch और weir की बात करें तो इसमें अगर हम हेड जो हाइट है उसको मेज़र करने में एक परसेंट गलती करते हैं तो हमारा जो फाइनल रिजल्ट है उसमें 2.5% की गलती होगी। Okay, discharge over a stepped notch और वियर। अब ये देखिए फिगर में एक स्टेप्ड नोच है, ये स्टेप्ड ओपनिंग है, तो इसके केस में हम वियर और नोच के केस में हम टोटल डिस्चार्ज को कैसे मेजर करेंगे। इसमें हम क्या करेंगे, ये देखिए ये हुए, अगर हम इतना सेक्शन कंसिडर करें तो एक रेक्टेंगुलर वियर है। ओके, फिर जब हम इतना सेक्शन को कंसिडर करते हैं ये भी एक रेक्टेंगुलर वियर है। ऐसे एक करके हम सभी के हर एक, जैसे वन सेक्शन है, two section, three section, fourth section है, इन सभी के डिस्चार्ज को अलग-अलग कैलकुलेट करेंगे और इन सभी को हम टोटल करते हैं तो हमारा टोटल डिस्चार्ज आ जाएगा थ्रू ए स्टेप नोच। अब ये देखिए क्यू वन जो कि है discharge through a notch one, ये रिलेशन आता है two by three coefficient of discharge L one under two G H one की power three by two. Same ऐसे ही हमने क्यू टू की वैल्यू फाइंड आउट की, वैसे ही Q three and Q four, इन सभी को हम टोटल जब सम करते हैं, ऐड करते हैं, तब आता है हमारा फाइनल रिजल्ट और वो होगा हमारा Q is equal to Q one plus Q two plus Q three plus Q four. Okay, ये था हमारा discharge over a stepped notch और वियर। नेक्स्ट आता है discharge over a trapezoidal notch और वियर। ट्रेपेजोइडल नोच को हम चिपोल्टी वियर भी बोलते हैं। और ट्रेपेजोइडल नोच में ये देखिए, जैसे ये है ट्रेपेजोइडल नोच, तो इसमें क्या होता है, ये सेक्शन अगर हम कंसिडर करें तो ये शेप है एक रेक्टेंगल की, ओके, रेक्टेंगुलर नोच और वियर। और जब हम एक ये ट्रायंगल और एक ये ट्रायंगल, इन दोनों को आपस में जब हम ज्वाइन करेंगे तो एक ट्रायंगुलर नोच और वी नोच फॉर्म होती है। तो ट्रेपेजोइडल नोच और वियर के केस में हम एक तो रेक्टेंगल और एक हमारी वी नोच, इन दोनों का सम करते हैं, जैसा कि इस फॉर्मूले में सो भी है। The discharge through an trapezoidal notch is the sum is the combination of discharge through an rectangular notch and a triangular notch. Okay, rectangular notch के लिए जो हमारा रिलेशन आता है वो ये था, और ट्रायंगुलर के लिए हमारा रिलेशन ये था। इन दोनों को जब हम सम करते हैं तो हमारा टोटल डिस्चार्ज आता है through an trapezoidal notch. Next आता है हमारा वेलोसिटी अप्रोच। वेलोसिटी अप्रोच क्या होता है? It is the ratio of discharge upon cross sectional area of channel. Discharge upon cross sectional area of channel. Okay, और इसका यूज हम कहाँ करते हैं? The velocity of approach so calculated is use to find an additional head. Additional head होता है उसको हम फाइंड आउट करने के लिए वेलोसिटी अप्रोच का यूज़ करते हैं। ये देखिए, इस रिलेशन से हम हेड की जो मेजरमेंट है वो करते हैं, इसको फाइंड आउट करते हैं। वी ए है इसमें velocity approach divide by two G, तो इससे हम फाइंड आउट कर सकते हैं किसी भी हेड को। ओके, ये था हमारा वेलोसिटी अप्रोच। नेक्स्ट आता है discharge over a suppressed weir. Suppressed weir क्या होता है? जिसमें साइडों में कोई भी जो रेक्टेंगुलर वियर है उसी का एक फॉर्म है ये भी, जिसमें कंप्लीट लेंथ में हमारा वाटर होता है, जिसमें कोई भी साइड में होल नहीं होते। ओके, लेंथ हमारी कंप्लीट होगी। रेक्टेंगुलर में इधर भी एक दीवार होती है, इधर भी एक दीवार होती है, और बीच में हमारा होते हैं रेक्टेंगुलर वियर। सप्रेस्ड में कंप्लीट लेंथ हमारी वाटर की होगी। Okay, the weir in which crest length is equal to the width of channel is known as suppressed weir. Okay, अब इसमें जो हमारा रिलेशन आता है वो बिल्कुल एज इट इज होता है जैसा कि हमारा रेक्टेंगुलर के केस में आता है। Q is equal to two by three coefficient of discharge L under two G H की power three by two. Okay, बिल्कुल सिमिलर है हमारा रेक्टेंगुलर वियर के जैसा। नेक्स्ट आता है हमारा discharge over a narrow crest weir and sharp crest weir. Okay, ये देखिए narrow crest and sharp crest weir में क्या डिफरेंस है। ये देखिए, ये होता है हमारा नैरो क्रस्ट, ये पानी है, इधर से पानी इसके ऊपर से फ्लो करके आगे जा रहा है। इसमें जो बी है हमारा विड्थ ऑफ क्रस्ट छोटी होती है एच बाय टू से, एच बाई टू से छोटी होती है तो उसको बोलते हैं नैरो क्रस्ट। अगर बी हमारा एच बाई टू से बड़ा होता है, बी एच बाई टू से बड़ा होता है तो हमारा जो उसको बोलते हैं ब्रॉड क्रस्ट वियर। ओके, जब इसका एज शार्प होता है, ये देखिए ये शार्प एज है, इसको बोलते हैं sharp edge weir. Sharp edge and narrow crest weir लगभग सिमिलर होते हैं, बट इसमें टॉप एज नैरो क्रस्ट में शार्प होता है और सॉरी नैरो क्रस्ट में ये फ्लैट होता है, बट शार्प क्रस्ट में ये शार्प होता है। बस ये डिफरेंस है, बाकी कुछ भी डिफरेंस इसमें नहीं है। ओके, ये देखिए इसमें बताया है जब बी हमारा छोटा होता है एच बाई टू से, और ये बिल्कुल सिमिलर है हमारा रेक्टेंगुलर वियर के जो डिस्चार्ज आता है उसी के बिल्कुल सिमिलर। ये देखिए ये हमारा रिलेशन आता है final Q is equal to two by three coefficient of discharge L under two G H की power three by two. Okay, next हम देते हैं discharge over a broad crest weir. ये देखिए ये था हमारा ब्रॉड क्रस्ट वियर। अब यहाँ पे डिस्चार्ज कितना होगा, बी ब्रॉड क्रस्ट वियर क्या होता है, जब बी विड्थ ऑफ वियर बड़ी हो एच बाई टू से। ओके, इसमें हमारा फाइनल रिजल्ट ये आता है। जब हम फाइनल कैलकुलेट करते हैं डेरिवेशन के थ्रू तो हमारा रिजल्ट आएगा Q is equal to one point seven zero five coefficient of discharge L under root L H की power three by two. Sorry under root इसमें नहीं है, ये सिंपल एक रिलेशन आया हमारा Q is equal to one point seven zero five coefficient of discharge L H की power three by two. Okay, next आता है हमारा discharge over an ogee weir. Ogee weir क्या होता है, ये देखिए अभी तक हमने फ्लैट वियर देखे थे, तो इसमें एक शेप चेंज का प्रोविज़न है। ये जो शेप है इसमें शेप चेंज को चेंज कर दी है और इस शेप को बोलते हैं ogee shape. Okay, it is a special type of weir generally used as a spillway of dam. Dam के स्पिलवे में हम ओगी शेप के वियर या उसको हम यूज़ करते हैं। स्पिलवे क्या होता है डैम का, जब डैम के एक तरफ अपस्ट्रीम साइड में ज़्यादा अमाउंट में पानी इकट्ठा हो जाता है और डैम टूटने का वहाँ पे खतरा बन जाता है, तो एक्स्ट्रा जो सरचार्ज हमारा वाटर होता है उसको हम एक रास्ते के थ्रू निकाल देते हैं, उसको बोलते हैं spillway. Okay, excess of water को हम वहाँ से पास कर देते हैं और हमारा डैम बच जाता है, इसको बोलते हैं spillway. The crest of ogee weir rises up to the height of 0.115 H.
0.115 एच तक इसकी हाइट होती है और ये पैराबोलिक फॉर्म में होता है और उसके ऊपर पानी स्लाइड करता है धीरे धीरे। The discharge over an ogee weir is same as a rectangular weir. इसमें भी बिल्कुल सिमिलर रिजल्ट आता है जो कि हमारे रेक्टेंगुलर वियर का आता है। Q is equal to two by three coefficient of discharge L under two G और एच की power three by two. Okay, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मेरी आने वाली वीडियो सभी इसी प्रकार की हैं। आप इनको अपने स्टडी ग्रुप में शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, have a good day.